नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका NWINews WorldIndia में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं 5 मिनट में 25 खबरों पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ममता बनर्जी आज कोलकाता में एक मंच पर होंगे। कोलकाता में सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर आयोजित कार्यक्रम में शामिल होने के लिए केंद्र सरकार ने ममता बनर्जी को न्योता दिया था, जिसे बंगाल की सीएम ने स्वीकार किया। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर ममता बनर्जी ने विशाल कार्यक्रम की शुरुआत की। ममता बनर्जी ने 9 किलोमीटर लंबे रोड शो की भी शुरुआत की। इस रोड शो में बड़े पैमाने पर भीड़ उमड़ी। ranchi के रिम्स में उपचार करवा रहे Lalu Prasad Yadav की हालत चिंताजनक बनी हुई है। लालू के बेटे Tejashwi के अनुसार लालू यादव के फेफड़ों में पानी जमा हो गया है, जिसके चलते उनकी स्थिति अभी गंभीर बनी हुई है। दिल्ली के एम्स में उनको भर्ती कराया जा सकता है। देश में लगातार कम हो रहे कोरोना के मरीज। पिछले 24 घंटे में कोरोना के 14,256 नए मामले सामने आए हैं। पिछले 24 घंटे में 17,130 मरीज ठीक भी हुए हैं। इस दौरान एक सौ बावन कोरोना संक्रमितों की मौत हुई। यूपी, Bihar, Jharkhand, Punjab, haryana में thand और कोहरे का कहर बरकरार। मौसम विभाग के अनुसार एक नया वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक्टिव होने की वजह से हवाओं का रुख बदल रहा है। Lucknow में किसानों का एक समूह आज राज्यपाल को मुलाकात करेगा और उन्हें tractor रैली का ज्ञापन सौंपेगा। यह ज्ञापन Bhartiya kisan union के नेतृत्व में दिया जाएगा। Lucknow में एक युवती ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। परिजनों का आरोप है कि लड़की ने छेड़खानी से तंग आकर आत्महत्या की है। फिलहाल मृतका के परिजनों की शिकायत पर पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपी युवक की तलाश शुरू की। मुंबई में एक पुलिसकर्मी ने महिला पुलिसकर्मी को शादी का झांसा देकर 5 साल तक उसका यौन शोषण किया। जब पीड़िता ने उसे शादी के लिए कहा तो वह मारपीट पर उतारू हो गया। महिला पुलिसकर्मी ने इस संबंध में पुलिस से शिकायत की। टिहरी में एक युवक ने अपनी पत्नी की चाकू से गोदकर हत्या कर दी। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। बताया जा रहा है कि मामूली बात पर पति ने गुस्से में आकर इस वारदात को अंजाम दिया। सिरसा में पुलिस ने फर्जी आरसी बनाकर गाड़ियों को बेचने वाले गिरोह का पर्दाफाश किया है। पुलिस ने गिरोह के मुख्य सरगना को गिरफ्तार किया है। अभी तक पुलिस ने आरोपी की निशानदेही पर 17 गाड़ियां बरामद की है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। हिसार में 7 वर्षीय बच्ची की एनेस्थीसिया देने के बाद मौत हो गई। परिजनों ने डॉक्टर पर लापरवाही का आरोप लगाते हुए अस्पताल के बाहर जमकर हंगामा किया। इस दौरान परिजनों ने अस्पताल पर पथराव किया। इसके चलते मौके पर तैनात भारी पुलिस बल ने हल्का पुलिस बल का प्रयोग किया। आगरा में पुलिस ने वाहन चोर गैंग के सरगना सहित 4 को गिरफ्तार किया। उनसे 4 बाइक और 2 एक्टिवा बरामद किए हैं। पुलिस का कहना है कि ये गैंग मास्टर चाबी से बाइक का ताला खोलकर उसको चुराता था। पुलिस ने आरोपियों को जेल भेजा। इंदौर में एक कथावाचक घनश्याम शर्मा को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। कथावाचक ने एक महिला के साथ दुष्कर्म किया था और फरार हो गया था, जिसके बाद पुलिस ने उसको गिरफ्तार किया। बांग्लादेश से आकर नोएडा में अवैध तरीके से किडनी प्रत्यारोपित करने वाले गिरोह के 2 लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इस गिरोह में शामिल 3 लोग अभी फरार हैं। पुलिस उनकी तलाश कर रही है।
गुरुग्राम में एक पिता ने अपनी सोती हुई 10 वर्षीय बेटी की गला घोंटकर हत्या कर दी। इसके बाद खुद भी फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। पुलिस ने शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा, जांच शुरू की। पलवल जिले में पुरानी रंजिश के चलते एक बीएससी अंतिम वर्ष की छात्रा की उसकी सहेली ने अपने दोस्त के साथ मिलकर हत्या कर दी। पुलिस ने एक आरोपी को गिरफ्तार किया, साथ ही दूसरे आरोपी की तलाश शुरू की। इटावा में 17 वर्षीय किशोरी ने ट्रेन के आगे कूदकर आत्महत्या कर ली। घटना के बाद पुलिस और प्रशासन में हड़कंप मच गया। किशोरी के परिजनों ने पुलिस पर छेड़खानी की शिकायत पर कोई कार्रवाई नहीं करने का गंभीर आरोप लगाया है। पुलिस इस मामले में जांच कर रही है। मुजफ्फरपुर में कुत्ते को लेकर मामूली विवाद में पड़ोसी युवक ने 19 वर्षीय युवक को 5 गोलियां मार दी। इसमें से 4 गोलियां उसके पैर में लगी। इसके बाद आनन फानन में घायल को अस्पताल में भर्ती किया। पुलिस इस शख्स की तलाश में जुटी। केरल में कुछ लोगों ने तेंदुए को जाल में फंसाकर और उसको मारकर खाने के सिलसिले में 5 लोगों को वन विभाग ने गिरफ्तार किया है। दरअसल तस्कर तेंदुए की खाल बेचने की फिराक में थे, पर उससे पहले ही पुलिस ने छापेमारी की, तस्कर को गिरफ्तार किया। जयपुर में आयकर विभाग ने सराफा कारोबारी दो रियल एस्टेट डेवलपर के यहां छापेमारी की, जिसके बाद इलाके में हड़कंप मच गया। एजेंसी को सराफा कारोबारी के यहां एक सुरंग मिली, जिसमें 700 करोड़ रुपए की जायदाद की जानकारी मिली है। सिंगरौली नगर निगम में सफाई अभियान के नाम पर करोड़ों का गोलमाल की बात सामने आई है। पड़ताल में ये, ये भी बात सामने आई है कि नगर निगम के अफसरों और ढुलाई की जिम्मेदारी एजेंसी सीटाडेल के मिली भगत से कूड़ा घोटाला किया जा रहा है। सीएम शिवराज सिंह चौहान का सिंगरौली दौरा था, जहां पूरे शहर में भाजपा नेताओं के बैनर लगाए गए थे, लेकिन कुछ असामाजिक तत्वों ने बीजेपी के महापौर प्रत्याशी वरिष्ठ पांडे के पोस्टर पर कालिख पोत दी। कालिख लगे पोस्टर सोशल मीडिया पर वायरल हो गए हैं। फिलहाल पुलिस मामले में जांच कर रही है। महाराजगंज में छह शराबी बदमाशों ने एक नाबालिग के साथ दुष्कर्म किया और हत्या कर दी, जिसके बाद बदमाश फरार हो गए थे। पुलिस ने दबिश देकर छह बदमाशों को किया गिरफ्तार। एक्टर वरुण धवन और फैशन डिजाइनर नताशा दलाल 24 जनवरी को अलीबाग में शादी करने वाले हैं। दोनों की शादी की तैयारी जोरों पर चल रही है, साथ ही मेहमानों को बुलाने का सिलसिला जारी है। तांडव विवाद की जांच करने मुंबई गई यूपी पुलिस की टीम ने वेब सीरीज तांडव के निर्देशक से चार घंटे तक पूछताछ की। इस दौरान तांडव की टीम ने यूपी पुलिस के अधिकारियों के सामने अपना पक्ष रखा। फिलहाल पाँच मिनट पच्चीस खबरों में सिर्फ इतना ही। बने रहिए NWINews WorldIndia के साथ। नमस्कार।